हेलो गाइस, कैसे हैं? मेरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया वीडियो दिखाने वाले हूँ। ये जो मॉडल देख रहे हैं सैमसंग a51, और इस हैंडसेट में हैंगिंग लोगो या ऑटो रीस्टार्ट का प्रॉब्लम आया है, तो मैं लाइव आपके सामने रिपेयर करके दिखाऊंगा। कोई भी वीडियो में एडिट नहीं करूंगा। और सिर्फ a51 ही नहीं, जितने सारे आपके पास ऑटो रीस्टार्ट वाला हैंडसेट है सैमसंग का, आज मैं जो रिपेयर सॉल्यूशन आपको दिखाऊंगा हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा उस प्रॉब्लम इस सॉल्यूशन से। तो वीडियो को पहले से ख़त्म तक ज़रूर देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। अगर मेरा चैनल पर आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिए। तो ये फिफ्टी ऑन है, चार्ज बेहतर है ऑन ऑन होने के लिए, और ये हैंडसेट है जो ऑटो रीस्टार्ट हो रहा है, तो हम इसके ऊपर काम करेंगे। पहले हम इसका जो कैमरा है सारे कैमरा को निकाल लेंगे, नहीं तो काम करते वक्त इस कैमरा का लेंस ख़राब हो सकता है। तो ध्यान रखिए, जब भी आप मदरबोर्ड पर काम कर रहे हैं तो उसका जितना सारे कैमरा है कैमरा को आपको रिमूव करना है। अगर इसका कैमरा निकल रहे तो ध्यान रखिए कैमरा को इस तरफ से मत दबा दीजिए, इस तरफ से दबाइए तो क्या होगा, इसका जो बोर्ड है बोर्ड नहीं टूटेगा। अगर गलती से इस तरफ से दबा दिया तो इसका ये बोर्ड टूट सकता है। हमें क्या करना है, सिंपली इसका जो पावर सेक्शन है पावर सेक्शन को निकालना है। देखिए हमने इसका पावर सेक्शन निकाल दिया। अब हम क्या करेंगे, इसका जो क्रिस्टल है यहाँ पर आप देख सकते हैं पावर आईसी के पास एक क्रिस्टल लगा हुआ है। यहाँ पर हमें इस क्रिस्टल के ऊपर काम करना है। पहले हम इससे पहले एक वीडियो मैंने बनाया था M forty dead handset crystal change करके हमने इसका सॉल्यूशन लाया था डेड। तो कमेंट आया था कि एक्चुअली क्रिस्टल काम क्या करता है। तो मैं क्रिस्टल पहले बता देता हूँ कि क्रिस्टल का काम क्या है और क्रिस्टल के लिए ये ऑटो रीस्टार्ट प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। देखिए आप जब हैंडसेट को ऑन कर रहे हैं, ऑन करने के बाद सीधे पावर आईसी में वोल्टेज जाएगा। वोल्टेज जाने के बाद क्रिस्टल के पास वोल्टेज जाने से क्रिस्टल ऑन होगा। ऑन होकर फ्रिक्वेंसी फिर फ्रिक्वेंसी जनरेट करेगा, जनरेट करने के बाद पावर आईसी में देगा, पावर आईसी उसको सीपीयू में ट्रांसफ़र करेगी। और एक क्रिस्टल जो है ये आपका मोबाइल का जो वॉच है, जो टाइम हम देखते हैं उसके लिए ये वर्क करता है। आपने कभी बार देखा होगा कि अगर आपका जो कंप्यूटर है या लैपटॉप है उसका अगर टाइम एंड डेट सही तरह काम नहीं करता है तो वो ऑन नहीं होता है, फिर सेटिंग में जाकर टाइम एंड डेट ऑन करने ठीक करने से वो सही हो जाता है। इस क्रिस्टल अगर प्रॉब्लम हो जाए तो ऑटो रीस्टार्ट आएगा आपका हैंडसेट पे, हैंग इन लोगो हो जाएगा या डेड हो जाएगा। अगर ऐसे कोई सिम्टम आपके पास आए। और एक चीज़, जो पावर अपने मदर सैमसंग का जो मदरबोर्ड निकालेंगे, अगर आप देख पाए कि पावर आईसी के पास में ही वो क्रिस्टल लगा हुआ है तो आपका वो thirty two point seven six eight kilo hertz का क्रिस्टल होगा। और एक चीज़, जितना सारे हैंडसेट है और ये जो thirty two point seven six eight kilo hertz का क्रिस्टल लगा हुआ है, वही हैंडसेट ज़्यादातर रीस्टार्ट प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि A fifty one, A fifty S, M thirty S. जो हैंडसेट में रीस्टार्ट प्रॉब्लम नहीं हो रहा है उस हैंडसेट में मेगा हर्ट्स का क्रिस्टल लगा हुआ है ओनली फॉर वॉच देखने के लिए। तो इसमें लगा हुआ है thirty two point seven six eight kilo hertz का क्रिस्टल। जो हैंडसेट में अभी रीस्टार्ट प्रॉब्लम नहीं हो रहा है तो शायद उसको निकाल कर गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं, उसमें ये क्रिस्टल नहीं लगा हुआ है और वो क्रिस्टल मेगा हर्ट्स का लगा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इस क्रिस्टल को अब मैं लाइव ही सोल्यूशन दिखा रहा हूँ और ये कैन को भी अपने सामने आप, मैंने ओपन किया है, तो क्रिस्टल को चेंज करके फिर चेक करेंगे कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं हो रहा है। तो और एक चीज़, जो भी बंदे इससे पहले भी सोल्यूशन किया है कि उन्होंने सीपीयू निकाला, निकल कर रिबॉल करके लगा दिया, सॉल्व हो गया, लेकिन वो पंद्रह से बीस दिन के ज़्यादा नहीं जाएगा, फिर से प्रॉब्लम होगा। तो परफेक्ट आपको सोल्यूशन लेना है, ए फिफ्टी ऑन या कोई भी restart handset, crystal direct change कीजिए, हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए हमने क्रिस्टल को चेंज करके देखते हैं। थोड़ा सा पेस्ट डाल लेंगे। मैंने यहाँ पर दो तीन सारे क्रिस्टल ला के रखा हूँ, कोई भी एक हम इसको लगाएंगे, कोई भी एक हम रिप्लेस करके देखेंगे।
देखिए ये है ओल्ड क्रिस्टल, मैंने न्यू एक क्रिस्टल लगा दिया है। आप, आप हैंडसेट को बिल्कुल ठंड कर लेंगे, उसके बाद ऑन करेंगे। ये जो गर्म है, गर्म रहते वक्त आपको ऑन करना नहीं चाहिए, उससे आपका सीपीयू ख़राब हो सकता है, पावर आईसी ख़राब हो सकता है। और हाँ, आप जब क्रिस्टल रिप्लेस कर रहे हैं तो ध्यान रखिए पावर आईसी पर ज़्यादा हीट ना चले जाए, और ज़्यादातर हीट दे देंगे तो पीछे की तरफ सीपीयू लगा होता है, सीपीयू ख़राब हो सकता है।
सो ये हैंडसेट ऑन हो गया है। अब हम देखेंगे जो ये जो हैंडसेट है अभी रीस्टार्ट नहीं हो रहा है कि हो रहा है। तो फ्रेंड शायद ये हैंडसेट और कभी भी रीस्टार्ट नहीं आएगा। इसका जो रीस्टार्ट प्रॉब्लम था सॉल्व हो गया, क्योंकि इससे पहले भी मैंने एक हैंडसेट को सेम क्रिस्टल चेंज करके सॉल्व किया था और मैंने अपने पास खुद एक महीने तक चेकिंग के लिए रखा था और एक भी बार वो रीस्टार्ट नहीं हुआ। तो ऐसे दिक्कत अगर आपके पास आए तो इस क्रिस्टल को चेंज कीजिए। और हाँ, ये जो क्रिस्टल है आपको कौन सा कौन सा हैंडसेट में मिलेगा, जब जब मैंने मॉडल बताया था कि A fifty one, A thirty one, जैसे कि जो जो हैंडसेट रीस्टार्ट प्रॉब्लम आ रहा है आपके पास वही हैंडसेट में मिल जाएगा। और हाँ, इस ऐसे हैंडसेट से निकालिए कि वो हैंडसेट रीस्टार्ट प्रॉब्लम नहीं है। अब डेड हैंडसेट से भी निकल सकते हैं अगर उसका क्रिस्टल सही रहा तो। हैंडसेट रीस्टार्ट नहीं हो रहा है। तो वीडियो को पहले से ख़त्म तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट कीजिए, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।